Hello everyone, welcome to online e learning platform of agriculture and GK. इस वीडियो के माध्यम से मैं अभिनय दीक्षित आज आप सभी लोगों से एग्रीकल्चरल entomology के मॉक टेस्ट फर्स्ट के बारे में डिस्कस करने वाला हूं। आज हम कुछ most important multiple choice questions के बारे में पढ़ेंगे जो कि आपके एफसीआई एग्जाम के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। दोस्तों, मैं आप सभी को बता दूं, agriculture GK यूट्यूब चैनल पे आपको एफसीआई का जो सिलेबस है entomology का वो कंप्लीट करा दिया गया है। आपको टॉपिक वाइज क्लासेस प्रोवाइड की गई हैं एफसीआई एग्जाम के लिए। तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको हमारी प्लेलिस्ट मिल जाएगी, वहां से आप वो क्लासेस देख सकते हैं। बाद में आप जो है एमसीक्यूज़ को सॉल्व कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी के लिए एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है। अगर आप FCI assistant grade 3 technical post के लिए अप्लाई किए हैं और आप इस एग्जाम को क्रैक करना चाहते हो और आप इसकी प्रिपरेशन कर रहे हो तो आप agriculture GK प्लेटफॉर्म से इसका कंप्लीट कोर्स इनरोल कर सकते हैं। हमारे कोर्स में हम आपको प्रोवाइड कर रहे हैं सिलेबस के अकॉर्डिंग फेज 1 फेज 2 का कंप्लीट नोट्स, जो कि आपका प्रिंटेबल ई बुक्स के फॉर्मेट में रहेगा। आपको 1 क्वेश्चन बैंक दी जाएगी और आपको फेज 1 फेज 2 के मॉक टेस्ट दिए जाएंगे। यूट्यूब क्लासेस क्लास नोट्स आपको दिए जाएंगे टेक्निकल पेपर के लिए और आपको क्वालिटी कंटेंट मिलेगा सिलेबस के अकॉर्डिंग। कोर्स का प्राइस पड़ेगा केवल आपका 1499 रुपीज़। इस पैकेज में आप कंप्लीट कोर्स को इनरोल कर सकते हो। कोर्स को बाई करने की लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दी गई है, वहां से आप इसको बाई कर सकते हो। ये हमारा श्योर सिलेक्शन बैच है, मतलब जो हम प्रोवाइड कर रहे हैं अगर आप उतना पढ़ लेते हो तो इससे बाहर से आपके एग्जाम में कुछ नहीं आएगा। तो आप क्वालिटी कंटेंट के लिए, अफोर्डेबल प्राइस की कोचिंग के लिए हमारे प्लेटफॉर्म से इसका कंप्लीट कोर्स ले सकते हैं। और agriculture GK ऐसा प्लेटफॉर्म है जिसमें एफसीआई में मैक्सिमम सिलेक्शन हुए हैं लास्ट टाइम, तो आप भी अपने सिलेक्शन को इंश्योर करने के लिए हमारे प्लेटफॉर्म से इसके कोर्सेज को बाई कर सकते हैं। हमने कुछ पिक्स ऐड कर रखी हैं, अगर आपको इनकी सक्सेस स्टोरीज़ की वीडियोस देखनी है तो आप वीडियो का डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक करिए, वहां से आप इनकी वीडियोस देख सकते हैं और इनकी जो स्ट्रेटजीज है उनको फॉलो कर सकते हो और आप भी अपना सिलेक्शन इंश्योर कर सकते हो। तो चलिए स्टार्ट करते हैं टॉपिक को अपने। क्वेश्चन नंबर 1 है आपका, which of the following are the main characteristics feature of an insect. निम्नलिखित में से कौन सा एक इंसेक्ट की मुख्य विशेषता है? तो यहाँ पर जो ऑप्शन दिए हुए हैं इनमें आपका जो 3 पेयर ऑफ लेग्स, ये ऐसा फीचर है जो आपका इंसेक्ट का मेन कैरेक्टरिस्टिक्स है। अगर आपके एग्जाम में ये आएगा तो मोस्टली लोग जो आपका जो है ऑल ऑफ अबो लगा के चले आएंगे, लेकिन आपको टिक क्या करना रहेगा, 3 पेयर ऑफ लेग्स, ये जो है मेन फीचर होता है किसी इंसेक्ट का। अगर बात की जाए इंसेक्ट के बारे में तो इंसेक्ट जो आपका होता है, इंसेक्ट ये आपका जो है एक लैटिन वर्ड है।
और ये किससे मिलकर बना हुआ है? इंसेक्टम। इंसेक्टम से मिलके आपका बना है इंसेक्ट। इसका मतलब क्या होता है? कट इनटू। कट इनटू इसका मतलब होता है इंसेक्टम का। अगर बात की जाए entomology के बारे में तो study of insect is known as entomology. Insect का अध्ययन करने वाली शाखा को कहते हैं entomology. जो आपकी entomology है ये आपकी जो है एक ग्रीक वर्ड है। जितने भी वर्ड में आपका जो है लॉजी आएगा वो सभी ग्रीक रहेंगे और जिनमें आपका कल्चर आएगा वो सभी रहेंगे आपके लैटिन वर्ड। जो आपका entomology है ये ग्रीक वर्ड है और ये आपका एंटमोम प्लस लोगोस से मिलकर बना है। एंटमोम प्लस लोगोस इनसे मिलकर बना हुआ है। एंटमोम का मतलब क्या होता है? इंसेक्ट, और लोगोस का मतलब होता है टू स्टडी, यानी कि इंसेक्ट की स्टडी कहलाता है आपका entomology. Father of entomology William Kirby को कहते हैं। तो ये सभी पॉइंट आपको याद रखने हैं, मैंने आपको रिवाइज करा दिए हैं। चलिए बात कर लेते हैं अब इंसेक्ट के कुछ इंपॉर्टेंट कैरेक्टरिस्टिक्स के बारे में। तो जो आपका इंसेक्ट होता है इसकी बॉडी जो है हेड, थोरेक्स और एब्डोमेन तीन पार्ट में डिवाइड होती है। किसी भी इंसेक्ट की बॉडी आपका तीन पार्ट में डिवाइड होती है, हेड, थोरेक्स और एब्डोमेन। जो आपका हेड होता है इसमें आपका वन पेयर ऑफ एंटीनी पाई जाती है। जो आपका थोरेक्स होता है इसमें थ्री पेयर ऑफ लेग्स पाए जाते हैं, यानी कि आपके टोटल सिक्स लेग पाए जाते हैं। फिर आपका आता है थोरेक्स का पार्ट, इसमें आपके जो है one to two pairs of wings पाए जाते हैं। तो ये आपको याद रखने हैं, काफी इंपॉर्टेंट फीचर हैं इंसेक्ट के। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है आपका, which of the following is called the resting and inactive stage in the insect life cycle. निम्नलिखित में से किसे जी, कीट जीवन चक्र में विश्राम और निष्क्रिय अवस्था कहा जाता है? तो आपका जो प्यूपल स्टेज होती है किसी भी इंसेक्ट की, उसको आपका कहते हैं निष्क्रिय और विश्राम की अवस्था। इस अवस्था में बस इंसेक्ट खाता है और सोता है, तो इसमें आपका जो है विश्राम करता है और ये निष्क्रिय रहता है, ये आपका जो है इनएक्टिव रहता है। तो प्यूपल स्टेज जो आपकी होती है ये आपकी कहलाती है रेस्टिंग और इनएक्टिव स्टेज। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है आपका, which of the following is not a natural predator of brown plant hopper. निम्नलिखित में से कौन सा ब्राउन प्लांट हॉपर का प्राकृतिक परभक्षी नहीं है? तो इसमें उत्तर आपका हो जाएगा जेड आंट्स। ये आपका इसका जो है प्राकृतिक परभक्षी यानी कि आपका जो है नेचुरल प्रेडेटर नहीं है। चलिए बात कर लेते हैं प्रेडेटर्स के बारे में। जो आपके प्रेडेटर्स होते हैं जिनको हिंदी में कहते हैं परभक्षी, तो ये क्या होते हैं? ये आपके जो है ऐसे इंसेक्ट पेस्ट होते हैं, ये ऐसे आपके इंसेक्ट होते हैं जो आपके जो है किसी हार्मफुल इंसेक्ट को खा लेते हैं या जो इनसे छोटे इंसेक्ट होते हैं इनको खा लेते हैं, और ये बेसिकली जो आपका बायो कंट्रोल होता है उसमें यूज किए जाते हैं।
अगर बात की जाए ब्राउन प्लांट हापर के बारे में तो इसका साइंटिफिक नेम क्या होता है? नीलापर्वटा लूजेंस। और ये आपका जो है हेमीप्टेरा से बिलोंग करता है और ये आपका जो है डिल्पाचिडी फैमिली से बिलोंग करता है। ये आपका राइस क्रॉप का मेजर इंसेक्ट पेस्ट है, brown plant hopper. Next question क्या है आपका? Insects which feed on one type of food are called. कीड़े जो एक प्रकार का भोजन खाते हैं कहलाते हैं, तो इनको आपका कहते हैं मोनोफैगस। और ऐसे इंसेक्ट जो आपके जो है more than one type of food खाते हैं उनको कहते हैं पॉलीफैगस। और एंटमोफैगी क्या होता है? इंसेक्ट को खाना कहलाता है आपका एंटमोफैगी। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है आपका? Insect are classified into the phylum. कीटों को किस फाइलम में वर्गीकृत किया गया है? तो इसका उत्तर आपका हो जाएगा आर्थ्रोपोडा। आर्थ्रोपोडा में आपके जो है सभी इंसेक्ट्स आते हैं और जो आपका आर्थ्रोपोडा है ये आपका एक जो है ग्रीक वर्ड है, ग्रीक वर्ड है आपका जो है एक आर्थ्रोपोडा। आर्थ्रोपोडा आपका जो है दो ग्रीक वर्ड से मिलकर बना हुआ है। पहला आपका इसमें है आर्थ्रो, दूसरा आपका है पोडा। आर्थ्रो मैंने क्या होता है आपका? ज्वाइंट। इसका मतलब क्या होता है आपका? पोडा का मतलब फुट और लेग, फुट ऑब्लिक लेग। तो आपका जो है आर्थ्रोपोडा जो होता है ये ग्रीक वर्ड है। और इंसेक्ट को आप जो है, जो इसका ऑर्डर है वो आपका क्या रहेगा? इंसेक्टा। और जो आपके आर्थ्रोपोडा जो आपका फाइलम है इसके 97% जो इसमें पाए जाने वाले ऑर्गेनिज्म होते हैं वो सभी इंसेक्टा से बिलोंग करते हैं, वो सभी इंसेक्ट हैं। तो ये भी आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है आपका? Which of the following insect is the carrier of grassy stunt pathogenic virus. निम्नलिखित में से कौन सा कीट ग्रास स्टंट रोगजनक वायरस का वाहक है? तो जो आपका लीफ हॉपर होता है ये आपका जो है राइस क्रॉप में जो आपका ग्रेसी स्टंट वायरस होता है इसको जो है ट्रांसमिट करता है। अगर बात की जाए ग्रेसी स्टंट वायरस के बारे में तो इसमें क्या होता है, आपका जो पत्तियां होती हैं वो जो है छोटी हो जाती हैं आकार में और वो हो जाती हैं आपकी जो है येलो कलर में। पत्तियों का जो कलर होता है वो आपका हो जाता है येलो और आपका जो है पत्तियों पर रस्टी स्पॉट दिखाई पड़ने लग जाते हैं। यहाँ पर स्पॉट बन जाते हैं पत्तियों के ऊपर और अब क्या होता है आपका जो है बाद में उन पर ब्लॉच बन जाते हैं पत्तियों के ऊपर और यील्ड ग्राफ में कम हो जाती है। और अगर आप इसको कंट्रोल नहीं करते हो तो फिर आपका जो है प्लांट मर जाता है। और इसका जो इन्फेक्शन होता है वो आपका जो है टेन टू ट्वेंटी डेज के बाद दिखाई पड़ता है क्रॉप में।
चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है आपका, which of the following statement is true for entomophagy. Entomophagy के लिए निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? मैंने अभी आपको पहले बताया था कि जो आपका एंटोमोफैगी होता है इसका मतलब क्या होता है, ईटिंग ऑफ इंसेक्ट, यानी कि आपका जो है इंसानों के द्वारा जो इंसेक्ट को खाया जाता है कुछ स्टेट, कुछ आपके जो है कंट्रीज़ में, जैसे आपका चाइना हो गया और जापान साइड आपका हो गया, थाईलैंड, म्यांमार साइड, वहाँ के जो ट्राइब्स हैं वो खाते हैं इंसेक्ट को। तो इसे कहते हैं आपका जो है जब ह्यूमन के द्वारा खाया जाता है इंसेक्ट को तो इसे कहते हैं एंटोमोफैगी। नेक्स्ट क्या है आपका, the total number of abdominal legs in the larva stage of mustard sawfly is. Mustard sawfly के लार्वा चरण में पैरों की कुल संख्या कितनी होती है? तो इसमें आपके जो है एट पेयर्स ऑफ लेग पाए जाते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हो ये आपके, ये आपका जो है मस्टर्ड सॉ फ्लाई है, इसमें देखिए one two three four five six seven eight, यहाँ पर देखिए एट पेयर्स ऑफ लेग पाए गए हैं इसमें। तो आपके टोटल जो है एट पेयर्स ऑफ लेग होते हैं मस्टर्ड सॉ फ्लाई में। और जो आपका मस्टर्ड सॉ फ्लाई होता है इसका साइंटिफिक नेम क्या होता है, एथेलिया लूजेंस प्रॉक्सिमा। इसका साइंटिफिक नेम होता है एथेलिया लूजेंस प्रॉक्सिमा। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आप सभी को बता दूं, अगर आप F C I A G two और ए जी थ्री दोनों के लिए अप्लाई किए हैं तो आप हमारे कम्बो पैक को बाई कर सकते हैं। कम्बो पैक का प्राइस पड़ेगा केवल आपको ट्वेंटी थ्री नाइन नाइन रुपीज़ और इस कम्बो पैक में आपको मैनेजर पोस्ट का और टेक्निकल पोस्ट का, जो आपकी टेक्निकल पोस्ट है ए जी थ्री की, दोनों के लिए कंप्लीट नोट्स मिलेगा फेज वन फेज टू के लिए। क्वेश्चन बैंक आपको दी जाएगी फेज वन फेज टू के लिए। आपको फेज वन फेज टू के लिए मैनेजर और ए जी थ्री टेक्निकल दोनों पोस्ट के लिए मॉक टेस्ट दिए जाएंगे, यूट्यूब क्लासेस क्लास नोट्स आपको मिलेंगे, ओल्ड पेपर्स आपको दिए जाएंगे और इंटरव्यू गाइडेंस भी आपको प्रोवाइड किया जाएगा। तो आप क्वालिटी कंटेंट के लिए और श्योर सिलेक्शन बैच के लिए इस कोर्स को एनरोल कर सकते हो। अगर आपको कोई क्वेरी होती है तो आप इस नंबर पे कॉल कर सकते हैं या डायरेक्टली आप agriculture GK ऐप से इस कोर्स को बाई कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है आपका, which of the following statement is true about the holometabolous insect. Holometabolous insect के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? तो इसमें क्या होता है आपका जो है, इनमें आपकी कंप्लीट मेटामॉर्फोसिस होती है इन इंसेक्ट्स में। जो आपके होलोमेटाबोलस इंसेक्ट होते हैं इनमें आपकी कंप्लीट मेटामॉर्फोसिस होती है। अगर बात की जाए मेटामॉर्फोसिस के बारे में तो ये आपकी जो है इंसेक्ट में बेसिकली फोर टाइप की होती है। पहला आपका आता है ए मेटाबोला, इसमें आपकी मेटामॉर्फोसिस नहीं होती है इन इंसेक्ट में। इनमें आपका इसके जो एग्जाम्पल हैं वो आपके हैं सिल्वर फिश और इसमें क्या होता है आपका जो है ओनली थ्री स्टेज होती हैं इनकी लाइफ साइकिल में, एग, यंग वन और एडल्ट। दूसरा आपका आता है हेमी मेटाबोला, इसमें आपका इनकम्प्लीट मेटामॉर्फोसिस होती है और इनमें इसके एग्जाम्पल क्या है आपके, ड्रैगन फ्लाई आपका हो गया, डैमसेल फ्लाई हो गया आपका, मे फ्लाई हो गया, ये सभी एग्जाम्पल हैं आपके हेमी मेटाबोला के। और इसमें क्या होता है आपका थ्री स्टेजेस होती है इनके लाइफ साइकिल में, एग, यंग वन और एडल्ट। नेक्स्ट आपका आता है पैरियोमेटाबोला, इसमें आपका जो है ग्रेजुअल मेटामॉर्फोसिस होती है। इसका एग्जाम्पल क्या है, कॉकरोच, ग्रास हॉपर और बग, और इनके यंग वन को निम्फ कहते हैं। नेक्स्ट आपका आता है होलो मेटाबोला, जो कि आपके क्वेश्चन में था। इसमें आपकी कंप्लीट मेटामॉर्फोसिस होती है और इनके एग्जाम्पल्स क्या हैं आपके, बटरफ्लाई, मॉथ, फ्लाई, बीस, ये इसके एग्जाम्पल हैं। और इनके जो है लाइफ साइकिल में आपकी टोटल फोर स्टेजेस होती हैं, एक लार्वा, प्यूपा और एडल्ट। और मोस्टली जो आपके इंसेक्ट होते हैं इनमें आपकी कंप्लीट मेटामॉर्फोसिस ही होती है। अगर बात की जाए कंप्लीट और इनकम्प्लीट मेटामॉर्फोसिस में अंतर क्या होता है, तो इसमें जो आपका बेसिक अंतर होता है, जो आपका कंप्लीट होती है मेटामॉर्फोसिस, इसमें क्या होता है, इसमें आपकी फोर स्टेज होती है लाइफ साइकिल की, एक लार्वा, प्यूपा और एडल्ट। बट आपका जो इनकम्प्लीट होती है मेटामॉर्फोसिस, इसमें आपकी तीन स्टेज होती हैं, एक निम्फ और एडल्ट। तो ये इसका जो है बेसिक डिफरेंस है इन दोनों का। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है आपका, aphid small sap sucking insect are example of. Aphid छोटे रस चूसने वाले कीट उदाहरण हैं, ये आपके किसके उदाहरण हैं, विविपैरस के आपके उदाहरण हैं। अगर बात की जाए एफिड के साइंटिफिक नेम के बारे में, तो इसका साइंटिफिक नेम क्या होता है, एफिस गोसिफी इसका होता है साइंटिफिक नेम, और ये आपका जो है हेमिप्टेरा ऑर्डर से बिलोंग करता है। नेक्स्ट क्या है आपका, which of the following structure is not the part of insect head capsule. निम्नलिखित में से कौन सी संरचना कीटों के सिर के कैप्सूल का हिस्सा नहीं है? तो इसका उत्तर आपका हो जाएगा प्रोनोटम। ये आपका जो है, जो आपका इंसेक्ट का जो हेड होता है, इसका जो कैप्सूल होता है, इसका हिस्सा नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है आपका, Odontotermes obesus is the scientific name of which of the following insect. जो आपका ओडोंटोटर्मिस ओबेसस है ये किस इंसेक्ट का वैज्ञानिक नाम है? तो इसका उत्तर आपका हो जाएगा टर्माइट। और ये आपका जो है ब्लैटोडिया नामक जो आपका ऑर्डर है इससे बिलोंग करता है, ब्लैटोडिया ऑर्डर से बिलोंग करता है आपका टर्माइट।
नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है आपका, the process of killing pupa without changing the cocoon cell layer is called. Cocoon के खोल की परत को बदले बिना प्यूपा को मारने की प्रक्रिया कहलाती है, तो इसे कहते हैं आपका स्टिफलिंग। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये आपके एग्जाम में आ सकता है, आपको याद रखना है। अगर बात की जाए दोस्तों कि आपका डायनियर क्या होता है, तो ये क्या होता है आपका, ये आपकी यूनिट है मेजरमेंट की थिकनेस ऑफ फाइबर। जो आपकी फाइबर की थिकनेस होती है, थिकनेस जो आपकी होती है फाइबर की, इसको मेजरमेंट की एक ये एक यूनिट है। और अगर आपकी बात की जाए डाइनर के बारे में, तो इसका फार्मूला क्या होता है आपका, denier D is equal to weight of weight of reeled silk, weight of reeled silk upon length of reeled silk, length of reeled silk into 9000। ये आपका फार्मूला होता है डाइनर का। डाइनर आपकी जो है एक यूनिट है मेजरमेंट की थिकनेस ऑफ फाइबर की। इसका सूत्र क्या होता है, weight of reeled silk upon length of reeled silk into 9000। ये इसका जो है फार्मूला होता है। अगर बात की जाए आपकी कि जो आपका हैचिंग क्या होता है, इसमें आपका जो है किसी भी प्राणी के द्वारा जो अंडे देने की प्रक्रिया होती है उसको कहते हैं हैचिंग। नेक्स्ट क्या है आपका, which of the following is true about the immature scale insect. अपरिपक्व पैमाने के कीड़ों के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? तो इसका उत्तर आपका हो जाएगा क्राउलर्स। ये इसका जो है सही उत्तर हो जाएगा क्राउलर्स। नेक्स्ट क्या है आपका, what is the middle part of an insect body present between the head and abdomen called. सिर और पेट के बीच मौजूद कीट के शरीर के मध्य भाग को क्या कहते हैं? तो इसको, इसको कहते हैं आपका थोरेक्स। जो आपका इंसेक्ट होता है इसकी बॉडी आपका तीन पार्ट में डिवाइड होती है। पहला आपका आता है हेड, जो कि आपका ये पार्ट होता है, इसे कहते हैं हेड। फिर आपका आता है थोरेक्स, ये वाला पार्ट। फिर आपका आता है एब्डोमेन, ये वाला पार्ट। क्वेश्चन में पूछा गया था आपका इस पार्ट के बारे में, जो आपका ये वाला पार्ट है इसको कहते हैं थोरेक्स।
दोस्तों, अगर आप F C I A G two manager post के लिए अप्लाई किए हैं और आप इसके कंप्लीट कोर्स को इनरोल करना चाहते हैं तो आप agriculture GK प्लेटफॉर्म से अफोर्डेबल प्राइस पे इसका कंप्लीट कोर्स बाई कर सकते हैं। हमारे कोर्स में हम आपको प्रोवाइड कर रहे हैं सिलेबस के अकॉर्डिंग फेज वन फेज टू का complete notes, YouTube classes, class notes technical paper के लिए, previous year paper test series phase one phase two के लिए, वन क्वेश्चन बैंक और इंटरव्यू गाइडेंस। ये हमारा श्योर सिलेक्शन बैच है, मतलब जो हम प्रोवाइड कर रहे हैं अगर आप उतना पढ़ लेते हो तो उसके बाहर से पढ़ने की आवश्यकता आपको नहीं पड़ेगी। इस कोर्स का प्राइस पड़ेगा केवल आपको फिफ्टीन नाइन नाइन रुपीज़। आप इस कंप्लीट कोर्स को agriculture GK ऐप से बाई कर सकते हो या आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको agriculture GK ऐप और वेबसाइट की लिंक मिल जाएगी, वहां से आप इस कोर्स को इनरोल कर सकते हैं। और तो दोस्तों ये थी हमारी कंप्लीट वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए, क्योंकि इस चैनल पर आपको एफसीआई एग्जाम की क्लासेस प्रोवाइड की जाएंगी। आपके एग्जाम तक आपको एग्जाम ओरिएंटेड क्लासेस मिलती रहेंगी। और वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स से आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं, व्हाट्सएप ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं और आप agriculture GK ऐप को इंस्टॉल कर सकते हैं। हमारे ऐप पर आपको फ्री नोट्स मिल जाएगा एग्जाम्स के लिए बहुत सारा, और आपको और आपको जो है अफोर्डेबल प्राइस पे कोर्सेज मिल जाएंगे, उन कोर्सेज को आप बाई कर सकते हैं। Thank you so much.